Welcome to S R EDUPLUS group. आज का हमारा टॉपिक है बीएससी बॉटनी का, जो कि थर्ड ईयर का टॉपिक एक्सपेरिमेंटल बेस्ड टॉपिक चल रहा था हमारा। उसी में आज हमारा फोर्थ टॉपिक है, जिसमें कि आज हम जो है कंपेयर करेंगे ACIDITY किसी वाटर सैंपल की, जो कि हमको दी गई है सपोज किसी एग्जाम में ए प्लस बी। तो ऑब्जेक्टिव भी हमारा यही है to compare ACIDITY in the given water sample A plus B. अब इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए रिक्वायरमेंट जो है वो आप देखेंगे hundred M L conical flask है, water sample A and A plus B है, फिर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन नॉर्मेलिटी का एन ए ओ एच सोल्यूशन होगा, फिर ब्यूरेट असेंबली, पूरी ब्यूरेट की जो हमें टाइट्रेशन करना है। इसके बाद इंडिकेटर फिनोफ्थेलिन चाहिए। तो अब ये प्रिंसिपल देख लेते हैं। प्रिंसिपल इसमें क्या है कि acidity of a sample in its quantitative capacity to neutralize a strong base at a given pH. It is measure a given sample to designated pH. Uh, test is based on the principle that hydrogen ion present in the sample are neutralized by titrating them with standard alkali. अब हमारा प्रिंसिपल इसमें यही है कि हम देख रहे हैं कि जैसे कि सपोज़ कीजिए कि जो हम हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है इसमें सैंपल में, वाटर के सैंपल में, इसको न्यूट्रलाइज करना है बाय टाइट्रेशन। तो हम इसमें टाइट्रेशन कैसे करेंगे? By standard alkali solution. तो मतलब यही है कि हम पीएच में यहाँ पे बैलेंस करने के लिए हम ये सारा टाइट्रेशन मेथड जो है अपना रहे हैं। अब फार्मूला अगर हम देखें तो ACIDITY का होता है volume of NaOH into normality upon volume sample. तो ये हमारा ACIDITY का फार्मूला है। इसी फार्मूले को बेस, बेस बनाकर हम लोग अभी जो डेटा हमारी रीडिंग आएगी उस रीडिंग को रख के हम सॉल्व करेंगे और अपना आंसर निकालेंगे। अब इसमें प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर में इसमें देखिए कि पहले सबसे पहले क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव एम एल जो सैंपल है उसको ले लेंगे हंड्रेड एम एल फ्लास्क में। उसके बाद थ्री ड्रॉप्स फिनोफ्थेलिन इंडिकेटर उसमें ऐड करेंगे और फिर टाइट्रेशन के लिए उसको कर देंगे, टाइट्रेशन लगाएंगे। उसमें जो है पॉइंट ज़ीरो वन नॉर्मल जो N A O H solution है उसके अगेंस्ट करेंगे। अब उसमें हमने क्या किया कि जब ये टाइट्रेशन करेंगे उसमें दो से तीन रीडिंग हम जो है बार बार लेंगे, जिससे कि और जैसे कि हमको करेक्ट वैल्यू मतलब एकदम ये एग्जैक्टली हमें पता रहे कि हाँ स्टैंडर्ड वही वैल्यू है। तो इस वजह से हम दो तीन बार इसको रिपीट करेंगे। और ब्यूरेट जब फिल जैसे कि बार बार फिल करके ही करना पड़ेगा, ज़ीरो सोल्यूशन से स्टार्ट करके। फिर इसको फ्लास्क को शेकिंग करेंगे और उसमें जो है तब तक शेक करेंगे जब तक कि पिंक कलर ऑब्टेन ना हो जाए। तो ये तो सारा टाइट्रेशन का प्रोसेस हो गया। अब टाइट्रेशन में अगर हम आगे देखें तो इसमें यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम टाइट्रेशन जब कर रहे थे तो इसमें आप देखेंगे कि जो ब्यूरेट की एक यहाँ पे नोट है कि जो ब्यूरेट की रीडिंग होती है वो रिपीट करते हैं टाइट्रेशन को तब तक जब तक कि कॉन्टिन्यूस रीडिंग सेम ना ऑब्टेन हो। तो ये हाँ ज़रूरी है क्योंकि इसी से हमें पता चलेगा कि हाँ जो हम सैंपल लेकर उसको टाइट्रेशन कर रहे हैं वो सही है। अदरवाइज़ रीडिंग अगर अलग अलग आएगी तो फिर हम उसको फार्मूले में रख के सॉल्व नहीं कर पाएंगे और वो गलत आएगी। तो ये सारी इसकी प्रोसीजर है। इसके बाद ऑब्जर्वेशन हम देखेंगे कि जैसे देखिए यहाँ पे पहला दिया है कि सपोज़ कीजिए वॉल्यूम ऑफ सैंपल ए हमने लिया था point two five M L. अब ब्यूरेट में इनिशियल रीडिंग तो ज़ीरो ही रहेगी। इसके बाद फाइनल रीडिंग हमने जब उसको फ्लास्क में डाल के उसको शेक किया था उस ड्यूरेशन में हमें जो फाइनल रीडिंग आई वो हमारी वन पॉइंट सिक्स आई। और अगर वॉल्यूम का जो हम उसमें देखें कि एन ए एच यूज्ड हुआ है इन एम एल, तो इसमें कितना हमारा रीडिंग आई है तो वो हमारी आएगी वन पॉइंट सिक्स। तो हम देख रहे हैं कि जो ये सैंपल हमने, ये सिर्फ सैंपल ए की बात कर रहे हैं। इसी तरह सैंपल बी में भी हमने किया है point two five M L लिया है, ब्यूरेट में इसकी इनिशियल रीडिंग ज़ीरो ही रहेगी, फाइनल हमारी सेवन आई है। अब वॉल्यूम में ऑफ एन ए एच use करेंगे जिसमें कि एम एल में, तो उसमें जो आएगी वो है हमारी सेवन है। फिर इसके बाद हमने जब ये हमारी दो वैल्यूज़ आ गई, ए की वैल्यू हमारी आई है वन पॉइंट सिक्स और बी की वैल्यू हमारी आई है सेवन। अब इसी को हम जो है इस फार्मूले में रख देंगे, जो ACIDITY का हमारा फार्मूला है volume of N A H into normality upon volume of sample. तो हमने जैसे सैंपल ए का वैल्यू हमारी वन पॉइंट सिक्स आई थी, तो इंटू नॉर्मेलिटी हमारा हम हमें पता है कि पॉइंट ज़ीरो वन हमने ली थी upon twenty five into hundred into ten. तो ये हमारा क्या है, वॉल्यूम ऑफ सैंपल है नीचे जो हमने लिया है। इसके बाद जब सॉल्व करेंगे तो हमारा इसकी वैल्यू आ रही है point zero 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 two four, ये हमारी सैंपल ए की वैल्यू आ रही है। इसी तरह सैंपल बी को भी रख के हम जो है कंपेयर करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। तो बी बी की वैल्यू जो है, हम बी की वैल्यू की जगह हमने देख, हम देखिए हमने यहाँ पे सेवन निकाली थी सेकंड वाली, तो सेवन दी है। उसके बाद रख कर उसकी सारी वॉल्यूम को कंपेयर किया है तो हमारा जो फाइनल रीडिंग हमारी आ रही है वो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट आ रही है। अब ये सैंपल बी का है। तो इस तरह जब हमारी ये दोनों रीडिंग आ गई तो हम देखिए रिजल्ट में यही ऑब्टेन हो रहा है कि सैंपल ए की जो रीडिंग आई और सैंपल बी की, तो इसको हम कंपेयर करेंगे तो हम क्या देख रहे हैं कि सैंपल बी जो है ज़्यादा एसिडिक है देन सैंपल ए। तो जो है यही हमारा ऑब्जर्वेशन है। अब ये हमारा टाइट्रेशन बेस्ड टॉपिक था, इसी तरह ये सारा परफॉर्म होगा। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में।